गाइज ऑस्ट्रेलिया वुमेन और न्यूजीलैंड वुमेन के बीच जो women's T twenty world cup का मैच खेले जाने वाला है, मतलब guys AU-W versus NZW के बीच जो मैच होगा उसके बारे में गाइज आपको पूरे इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में मिलने वाली है। और आपको बता दूं गाइज ये दोनों ही टीमें अपने टेबल पे काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग साइड है, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया वुमेन तो आपको पता ही है सबसे खतरनाक टीम है, और वहीं न्यूजीलैंड वुमेन ने भी अभी इंडिया वुमेन को हरा के एक तहलका मचा दिया है। तो अब सबसे बड़ा प्रश्न उठता है कि क्या प्लेइंग इलेवन दोनों टीमों की रहेगी इस वाले मैच में, साथ में कौन से वेन्यू मतलब कौन से मैदान पे ये मैच खेला जाएगा और किस तरीके का गाइज ये पिच होने वाला है, तो ये सारी चीज़ें अपन इस वीडियो में बात करेंगे। और साथ में अपन देखेंगे ऑस्ट्रेलिया वुमेन और न्यूजीलैंड वुमेन्स के बीच जब भी मैच हुए हैं तब कौन-कौन से प्लेयर्स ने परफॉर्मेंस दिया है, मतलब उनका हेड टू हेड स्टैट्स कैसा है, साथ में जिस मैदान पे ये मैच है क्या ये वाले मैदान पे ये वाला मैच भी लो स्कोरिंग रहेगा या फिर बड़ा स्कोर बनने वाला है, और स्पिनर्स तो विकेट्स निकाल ही रहे हैं, क्या फास्ट बॉलर भी इफेक्टिव रहेंगे। तो सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में मिल जाएगी, बस पूरा वीडियो आपको लास्ट तक देखना है। AU-W vs NZ-w ten T20 match खेला जाएगा शारजा क्रिकेट स्टेडियम शारजा में। और गाइज मैं आगे बढ़ूं उससे पहले एक काम आपको कर लेना है। ये मेरा गाइज यूट्यूब चैनल है जहां पे आप वीडियो देख रहे हो Sure Expert Support। इसके हर वीडियो के आपके पास नोटिफिकेशन आए, आपको बेस्ट इन्फॉर्मेशन मिले, तो उसके लिए आपको कुछ नहीं करना, एक सिंपल सा काम करना है। आपको नीचे सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, उस सब्सक्राइब के बटन को जाके पक्का से आप दबा देना और बेल आइकन की घंटे दबा के ऑल प्रेस कर देना, ताकि मैं जब भी कोई भी वीडियो अपलोड करूं आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। और दूसरा काम करना है गाइज, मेरा टेलीग्राम चैनल है Sure Expert Support, जहां पे मैं हर मैच की बिल्कुल फ्री टीम देता हूं टॉस के बाद। अभी तक आप जाके देख सकते हैं, अच्छी विनिंग वहां पे हो रही है। तो Telegram channel Sure Expert Support को ज्वाइन करने का तरीका भी बहुत सिंपल है। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में मैंने लिंक डाला हुआ है, वहां से क्लिक करके आप ज्वाइन कर सकते हैं। फ्री में ज्वाइन होगा, कोई चार्ज नहीं है। तो पक्का से आप टेलीग्राम से जुड़ जाना, हर मैच की आपको वहां पे फ्री टीम मिलने वाली है। अब बात आती है भाई ऑस्ट्रेलिया वुमेन और न्यूजीलैंड वुमेन की क्या प्लेइंग इलेवन इस वाले मैच में रहने वाली है। अगर ऑस्ट्रेलिया वुमेन की बात करें तो एलिसा हेली के साथ बेथ मूनी गाइज ओपन करेगी। इसके बाद जॉर्जिया वरहम आएगी, एलिसा पेरी आने वाली है, एलिशा गार्डनर आने वाली है मिडिल ऑर्डर में। इसके बाद P Litchfield, Tahlia McGrath, Annabel, Sophie Molineux, Megan Schutt और ड्रेसी ब्राउन। तो ये एक्सपेक्टेड इलेवन है जो ऑस्ट्रेलिया वुमेन की आपको इस वाले मैच में देखने को मिलने वाली है। और ऑस्ट्रेलिया वुमेन अच्छा करके आ रही है, तो मुझे नहीं लगता कोई चेंज ये करेगी। अब यहाँ पे जो सबसे बड़ा प्रश्न उठता है कि इनमें से कौन सा ऐसा प्लेयर है जिसको अपन अपनी team में लेके चले, क्योंकि सभी प्लेयर्स काफ़ी स्ट्रांग है तो अपन अभी देखेंगे। न्यूजीलैंड वुमेन्स की तरफ से सूजी बैट्स और जी प्लाइमर ये गाइज ओपन करेगी। इसके बाद Amelia Kerr, Sophie Devine, Brooke Halliday ये मिडिल ऑर्डर में आएगी। इसके बाद Maddy Green, Izzy Gaze, Jess Kerr, R Mayer, Lea Tahuhu और ईडन कार्सन। तो ये न्यूजीलैंड वुमेन्स की प्लेइंग इलेवन है और जिस तरीके से इसने India वुमेन्स को हराया था, मुझे नहीं लगता यहाँ पे कोई बदलाव होगा। अब यहाँ पे गाइस एक क्वेश्चन ये भी उठता है कि इसमें से कप्तान वाइस कप्तान जो अपने को फाइनल team बना के बनाना है तो वो किसको बनाए, और दूसरी चीज़ मेरी फाइनल team क्या रहेगी इस वाले मैच की, जिस team के साथ गाइस मैं खुद खेलूंगा वो भी अपन आगे अभी बात करने वाले हैं। अब देखिए गाइस ऑस्ट्रेलिया वुमेन और न्यूजीलैंड वुमेन्स की वो कौन सी बॉलर्स है जिनको बॉलिंग भी ज़्यादा मिल सकती है और जो डेथ में बॉलिंग करेगी, मतलब 15 से 20 ओवर्स वाला स्पेल कराएगी। तो अगर अपन ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स की बात करें तो Megan Schutt, A Gardner, Sophie Molineux और जॉर्जिया वरहम ये आपको पूरे ओवर्स करते हुए मिल जाएगी लगभग कंप्लीट। और रिमेनिंग ओवर जो है वो ड्रेसी ब्राउन और एनाबल कराने वाली है, और जो डेथ की बॉलिंग है 15 से 20 वाली वो कराएगी ए गार्डनर और मेगान स्कट। ये आपको डेथ की बॉलिंग कराती हुई दिखेगी। और गार्डनर है ना इस वाले पिच पे बहुत इफेक्टिव रहेगी क्योंकि काफ़ी अच्छे स्पिनर है और इस पिच पर वैसे भी स्पिनर्स को काफ़ी मदद है। इसके अलावा न्यूजीलैंड वुमेन्स की तरफ से Eden Carson, R Mayer, Amelia Kerr और लिया तुन्हू ये आपको पूरे ओवर्स कराती हुई दिखेगी। रिमेनिंग ओवर जैस कैर और जो डेथ की बॉलिंग है 15 से 20 वाली वो कराएगी आर मेयर और अमीला कैर। अब देखिए गाइस ये कोई फिक्स शेड्यूल नहीं है कि ऐसा नहीं है कि डेथ की बॉलिंग बस यही कराएगी और नहीं कराएगी, सिचुएशन के अकॉर्डिंग कप्तान चेंज कर देता है, पर जो एक एक्सपेक्टेशन है वो मैं आपको ही बता रहा हूँ, बाकी हो सकता है आपको इसमें चेंज देखने को मिले। अब बात आती है भाई शारजा स्टेडियम का पिच कैसा रहने वाला है, तो आपको बता दूं पिच में कोई बदलाव हुआ नहीं है, पिच अभी भी काफ़ी ज़्यादा सूखा पड़ा है। दुबई में वैसे ही गर्मी बहुत रहती है और यहाँ पे गाइस जो होते हैं ना रन बनाने बहुत ही मुश्किल काम है। यहाँ पे आप देखिए 120 130 का स्कोर भी बहुत ही बड़ा स्कोर हो रहा है और ये भी नहीं बन रहा सेकेंड इनिंग वाली team से। और दूसरी चीज़ यहाँ पे स्पिनर्स बहुत ज़्यादा इफेक्टिव रहते हैं, फास्ट बॉलर्स को विकेट्स मिलते हैं ऐसी बात नहीं है, पर स्पिनर्स को ज़्यादा विकेट मिलते हैं। और अभी तक इस वेन्यू पर आप देखिए जो 14 मैच हुए हैं, 14 में से जिस team ने पहले बैट किया उसने आज, जिसने सेकंड बैट किया उसने 6, और एवरेज स्कोर आप देख सकते हैं लगभग 107 का है। तो यहाँ पे टॉस जीतकर पहले बैटिंग करना थोड़ा बेनिफिशियल रहता है क्योंकि पहले आप रन बना सकते हैं, बाद में बहुत ज़्यादा पिच स्लो हो जाती है, फिर रन बनाना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। और ये चीज़ गाइज मैं ऐसे ही नहीं कह रहा, आप वेन्यू स्टैट्स देखिए आपको उससे पता लगेगा। आप देखिए 3 अक्टूबर 2024 का मैच था पाकिस्तान वुमेन श्रीलंका वुमेन के बीच, पाकिस्तान ने केवल 116 रन बनाए।
अगर ये India में मैचेस हो रहे होते ना तो 116 तो शायद ये 13-14 ओवर में खत्म कर देते मैच, बट ये हो रहा है दुबई शारजाह में। श्रीलंका वुमेन 85 ही बना पाया और इस वाले मैच में फास्ट बॉल स्पिनर्स को मिले थे 14 विकेट्स। इसके बाद 5 अक्टूबर 2024 को मैच हुआ इंग्लैंड वुमेन बांग्लादेश वुमेन के बीच। इंग्लैंड वुमेन 118 बनाया, बांग्लादेश वुमेन 97 ही बना पाया और इस वाले मैच में भी स्पिनर्स को ओनली 10 ही विकेट मिले। और यहाँ पे देखिए 5 अक्टूबर 2024 को मैच था श्रीलंका वुमेन ऑस्ट्रेलिया वुमेन के बीच। श्रीलंका वुमेन ने 93 बनाए, ऑस्ट्रेलिया वुमेन ने 94 बना दिए और इस वाले मैच में भी स्पिनर्स को 6 विकेट मिले। तो कुल मिला के बात यह है, देखिए गाइस, ऑस्ट्रेलिया वुमेन चाहे पहले खेले या न्यूजीलैंड वुमेन पहले खेले, जो पहले खेलेगा उसकी संभावना ज़्यादा है। वैसे भी इस मैच को जीतने की संभावना तो ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स की ही बहुत ज़्यादा रहेगी। न्यूजीलैंड वुमेन कुछ गरब अलग ही कर दे तो बात अलग है। और इसके अलावा आपको अपनी team में मैक्सिमम स्पिनर्स लेके चलने हैं और फास्ट बॉलर्स जो रखने हैं वो मैं अभी आपको वीडियो में बता दूंगा, उनको आपको रखना है, वो इफेक्टिव होने वाले। इसके अलावा Vision11 एप्लीकेशन को अभी तक आप लोगों ने डाउनलोड नहीं किया तो भाई इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में comment सेक्शन में मैंने लिंक दिया हुआ है, सबसे टॉप पे पिन किया हुआ है। और बहुत सारे लोग मेरे कहने पर Vision11 ऐप पे अब खेलने भी लगे हैं और उनका अच्छा प्रॉफिट भी हो रहा है, क्योंकि यहाँ पर है ना भाई, ना तो टीडीएस देना पड़ता ना जीएसटी देना पड़ता। और मेरी खुद की पर्सनल फेवरेट ऐप है, मैं खुद यहीं पर ही डेली खेल रहा हूँ। आपको विनिंग्स भी दिखाता हूँ मेरे टेलीग्राम पे, इसकी team भी देता हूँ। तो Vision11 ऐप पे आपके लिए इस वाले मैच में भी दस हज़ार रुपये का फ्री गिव अवे चल रहा है, जहां पे आपको कुछ नहीं देना, एक रुपये भी नहीं देना, फ्री में आइए मैच में, कॉन्टेस्ट ज्वाइन करिए। अगर विनिंग होती है तो आपको कैश प्राइज मिलेगा, कंफर्म गारंटेड, आपको देना कुछ भी नहीं है। तो इसका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में comment सेक्शन में दिया हुआ है। और मैं आपको फिर से बोलूंगा, अगर आप अदर प्लेटफॉर्म पे खेल रहे हो तो Vision11 पे शिफ्ट हो जाना, सबसे बढ़िया एप्लीकेशन है विनिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से, पक्का खेलना स्टार्ट कर देना, सब भाइयों से रिक्वेस्ट है। बट Vision11 ऐप पे गाइस थोड़ा सा वित्तीय जोखिम इंक्लूड है, कृपया अपनी रिस्क पर खेले, संभल के खेले। अब बात आती है भाई वो कौन से 11 प्लेयर्स है जिनको अपने को इस वाले मैच में लेके चलना है। तो सबसे पहले विकेट कीपर सेक्शन में ऑस्ट्रेलिया वुमेन की तरफ से दिखेंगे बेथ मूनी, एलिसा हेली, दोनों आपको ओपन करते हुए दिखेगी। और बेथ मूनी की बात करूं तो इसका जो एवरेज है न्यूजीलैंड वुमेन के अगेंस्ट वो अप्रोक्स 18 का है। इस मैदान पर इसने एक मैच खेला हुआ भी है, अभी 43 रन बनाए। एलिसा हेली की बात करूं न्यूजीलैंड वुमेन के अगेंस्ट एवरेज आप देखिए 23 का है, लास्ट मैच पे 4, 27, 38। मुझे ऐसा लग रहा है इस वाले मैच में एलिसा हेली एक अच्छे रन बना सकती है। तो आप बेथ मूनी को रखिए, बट एलिसा हेली को भी पक्का लेके चलिएगा, क्योंकि इसका एवरेज अगर आप देखोगे कंपेयर टू बेथ मूनी से न्यूजीलैंड वुमेन के अगेंस्ट ज्यादा बेटर है। मैडी ग्रीन जिसका 18 का एवरेज है ऑस्ट्रेलिया वुमेन के अगेंस्ट, बट ये वाला मैदान इसको बिल्कुल पसंद नहीं आ रहा। इस मैदान पे 3 मैच में इसने केवल 14 रन बनाए, लास्ट 3 मैच में 5, 12, 21। और इजी कैच की बात करें लास्ट 3 मैचों में 1, 18, 11। तो यहाँ पर गई ज़्यादा आपको दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है, जो आपके लिए सबसे बेटर चॉइस है वो मैं बता देता हूँ। यहाँ पे बैथ मुनी सबसे बेटर चॉइस, एलिसा हेली सबसे बेटर चॉइस, दोनों को रख लेना क्योंकि दोनों ओपनर है और बहुत अटैकिंग खेलती है, पक्का से रख लेना। न्यूजीलैंड वुमेन की मुझे नहीं लगता इनमें से दोनों में से कोई भी बेटर है। ऑस्ट्रेलिया वुमेन की बैटिंग सेक्शन में देखिए एलिसा पेरी है, काफी अच्छी बैटर है। लास्ट मैच में सत्रह रन बनाए, उससे पहले छत्तीस, उससे पहले चौंतीस। अठारह मैचेस में ये बीस विकेट भी निकाल चुकी है न्यूजीलैंड वुमेन के अगेंस्ट में, और रन भी आप देखिए दो सौ तिरसठ रन बनाए। तो पेरी को आप पक्का टीम में रखिए क्योंकि ये ऐसी प्लेयर है जो कहीं ना कहीं कंट्रीब्यूशन देती है। इसके बाद ताहिला एमसी ग्राथ का जो अभी करंट फॉर्म है वो बहुत ही खराब चल रहा है। लास्ट तीन मैचों में आप देखिए पाँच छः सात छः, और न्यूजीलैंड वुमेन के अगेंस्ट पांच मैचों में खाली इकसठ रन बनाए, बारह के एवरेज से। विकेट भी देखोगे तो खाली दो ही मिले। और इसके अलावा यहाँ पे पी लिचफील्ड है जिसने लास्ट तीन मैचों में बनाए नौ पांच आठ और तीन मैचों में सेवेंटी सेवन रन बनाए इसने न्यूजीलैंड वुमेन के अगेंस्ट में। तो थोड़ा सा आप पी लिचफील्ड को रख सकते हो, बट इसको ग्रैंड लीग में रखिए, स्मॉल लीग के लिए उतनी बेटर चॉइस नहीं है। तो यहाँ पे आपके लिए जो सबसे बढ़िया चॉइस है वो है एलिसा पेरी, जिसको आप ले सकते हो। बट इससे बॉलिंग में एक्सपेक्टेशन मत करना कि आपको बॉलिंग में विकेट निकाल के देगी, एज ए बैट्समैन ही आपको रखना है। अगर आप सोच रहे हो इससे कोई बेटर प्लेयर अपने को मिल जाए जो बैटिंग बॉलिंग दोनों करती हो, तो वो भी अपन ले सकते हैं, तो उसका भी मैं आपको ऑप्शन दूंगा। न्यूजीलैंड वुमेन की बैटिंग सेक्शन में देखिए सबसे पहला नाम है सूजी बेट्स, ओपन करने वाली है, और इसका रिकॉर्ड ऑस्ट्रेलिया वुमेन के अगेंस्ट बहुत अच्छा है। ऑस्ट्रेलिया वुमेन के अगेंस्ट में इसने अट्ठाईस मैचों में पाँच सौ उन्यासी रन बनाए बाईस के एवरेज से, और लास्ट तीन मैचों में सत्ताईस उन्नीस चौंतीस बनाए। तो सूजी बेट्स काफी अच्छे फॉर्म में है, अभी सूजी हुई नहीं है, अभी काफी रन बना रही है, तो आप पक्का रख सकते हो। ब्रूकी हेलिडे छह मैचों में तीन विकेट लिए हैं ऑस्ट्रेलिया वुमेन के अगेंस्ट। रन की बात करें तो केवल छियालीस रन बनाए, मतलब दस का एवरेज भी नहीं है, मतलब आप देखिए आठ का भी नहीं है, सात आठ का एवरेज है। लास्ट तीन मैचों में सोलह दो ग्यारह रन दो विकेट। और जी प्लाइमर जो कि ओपन करेगी टी ट्वेंटी में केवल तेरह का एवरेज है, बट इसकी जो सबसे अच्छी बात जो है अभी करंट फॉर्म जो है ना रिसेंटली वो बहुत अच्छा है। लास्ट दो मैचों में थर्टी फोर और फिफ्टी थ्री बना के आ रही है, तो ये कहीं ना कहीं इसको रखने कह सकते हैं कि आप टीम में ले सकते हो। तो यहाँ पे जो आपके लिए सबसे बढ़िया पिक है जी प्लाइमर और सूजी बैट्स, दोनों काफी अच्छे प्लेयर है और सबसे अच्छी बात है अभी फॉर्म भी काफी अच्छी है, डेफिनेटली आप टीम में लेके आ सकते हो प्लाइमर और सूजी बैट्स को। ऑलराउंडर सेक्शन जो होता है वो वुमेन्स मैचेस का सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन होता है, क्योंकि कई प्लेयर्स ऐसी होती है जो अपने दम पर मैच को जिता देती है, चाहे बैटिंग हो या बॉलिंग, ठीक है।
ऑस्ट्रेलिया वुमेन की तरफ से एशले गार्डनर इस पिच पे बहुत ही ज़्यादा सूटेबल है, अपनी बॉलिंग से आपको अच्छे पॉइंट देगी। और आप देखिए लास्ट मैच में भी 12 रन प्लस एक विकेट लिया है, उससे पहले 33 रन एक विकेट, उससे पहले 18 रन तीन विकेट। तो एशले गार्डनर को आप कप्तान भी बना सकते हैं इस वाले मैच में, कोई दिक्कत नहीं है, काफी अच्छी प्लेयर है। 16 मैचों में 14 विकेट मिले हैं इसको न्यूजीलैंड वुमेन के अगेंस्ट, साथ में 302 रन। जॉर्जिया वरहम जो कि स्पिनर है, न्यूजीलैंड वुमेन के अगेंस्ट में 13 मैचों में 17 विकेट मिले हैं, ये भी क्वालिटी स्पिनर है, विकेट टेकिंग बॉलर है, डेफिनेटली आप लेके चलिए। और एनाबल की बात करें, लास्ट मैच में इसको विकेट नहीं मिला है, पर यह बैटिंग बॉलिंग दोनों साइड से कंट्रीब्यूशन दे सकती है। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा AU-W के आपको तीनों ऑलराउंडर्स टीम में रखनी चाहिए। इसमें से भी दो तो आप पक्का लेके आइएगा, गार्डनर और वरहम को, दोनों काफी इंपॉर्टेंट है, डेफिनेटली रख लेना। न्यूजीलैंड वुमेन्स की तरफ से ऑलराउंडर सेक्शन में एमिला केर, ये वाइस कप्तान बनाने वाली प्लेयर है, क्योंकि बैटिंग बॉलिंग सब बेहतरीन करती है। लास्ट मैच में भी 13 रन एक विकेट, उससे पहले 40 रन एक विकेट, उससे पहले 6 रन चार विकेट, हर मैच में विकेट निकाल के दे रही है। और सामने वाली टीम के अगेंस्ट 16 मैचों में अप्रॉक्स 16 विकेट ले जा चुकी है। और सोफी डिवाइन जिसने लास्ट मैच में सत्तावन रन बनाए थे और अच्छे फॉर्म में है, और 17 मैचों में 312 रन इसने बनाए हैं। तो ऑलराउंडर सेक्शन में पांच ऑलराउंडर्स आपको दिख रहे हैं, तीन ऑस्ट्रेलिया के और दो न्यूजीलैंड के, पांचों रखने पड़ेंगे आपको। अब आप सोच रहे हो पांच ऑलराउंडर आ गए, दो विकेट कीपर आ गए, सात प्लेयर तो यही हो गए, अब बॉलर्स भी रखना है, बैट्समैन भी रखना है, मैं सब रखवा दूंगा, आप परेशान, पर ये लेना पड़ेगा आपको, काफी इंपॉर्टेंट बनने वाला है। ऑस्ट्रेलिया वुमेन की बॉलिंग सेक्शन में देखिए सबसे पहला नाम है मेगान स्कट, फास्ट बॉलर है, लास्ट मैच में बहुत अच्छी बॉलिंग कराई, तीन विकेट निकाले। न्यूजीलैंड वुमेन के अगेंस्ट 19 मैचों में 24 विकेट है। सोफी मोलिनक्स दो विकेट इसको मिले, क्वालिटी स्पिनर ये भी है। और यहाँ पर आपको ड्रेसी ब्राउन, ये उतनी अच्छी फास्ट बॉलर नहीं है, फॉर्म ठीक ठाक है, आप रखना चाहो ग्रैंड लीग में रख सकते हो, ग्रैंड लीग में सरप्राइज कर सकती है। न्यूजीलैंड वुमेन की तरफ से लिया तुनहू की जो फॉर्म है वो काफी अच्छी चल रही है। लास्ट मैच में India वुमेन के अगेंस्ट में तीन विकेट इसने निकाले थे, उससे पहले एक एक विकेट इसको मिल रहा है। सत्रह मैचों में अठारह विकेट ही अब तक ले जा चुकी है ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स के अगेंस्ट। ईडन कार्सन की भी फॉर्म आप देख सकते हैं, लास्ट तीन मैचों में पांच विकेट है, इसका फॉर्म भी बहुत अच्छा चल रहा है। जैस केर का फॉर्म खराब चल रहा है और आर मेयर जिसको चार विकेट मिले थे लास्ट मैच में, बट एक चीज आपको बता दूं, सात मैचों में केवल दो ही विकेट मिले इसको ऑस्ट्रेलिया वुमेन के अगेंस्ट में। तो आर मेयर का जो रिकॉर्ड है वो AU-W के अगेंस्ट उतना अच्छा नहीं है, वैसे क्वालिटी फास्ट बॉलर है। अब आपको बड़ा कंफ्यूजन, मैंने पहले ही बोला था क्रिएशन होगा, क्योंकि जब दो बड़ी टीमें आपस में खेलती है तो आपको दिक्कत आएगी टीम बनाने में, बट अपने को बैलेंस करके चलना है। अभी मैं टीम आपको दिखाऊंगा तब आपको पता लगेगा। ऑस्ट्रेलिया वुमेन और न्यूजीलैंड वुमेन्स के बीच गाइज इससे पहले भी कई मैचेस हुए हैं, तो प्लेयर बैटल से आपको पता लगेगा कौन सा प्लेयर है जिसको आप ड्रॉप करके इस वाले मैच में चल सकते हैं।
सबसे पहले बैथ मुनी का रिकॉर्ड लिया तुनहू के अगेंस्ट पे बहुत खराब है। लिया तुनहू के अगेंस्ट में 46 बॉलों पे ये चार बार आउट हो चुकी है और आर मेयर 30 बॉलों पे इसको दो बार आउट कर चुकी है। तो इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ बैथ मुनी को ड्रॉप करने का रिस्क ले इस वाले मैच में, एलिसा हेली के साथ जाओ, क्योंकि लिया तुनहू और आर मेयर के अगेंस्ट में ये फंसती है बैथ मुनी। एलिसा हेली को भी लिया तुनहू चार बार, सोफी डिवाइन चार बार, एमिला कैर दो बार। तो मतलब दोनों ओपनर्स के साथ ही दिक्कत है, बट एक को आपको रखना पड़ेगा यहाँ पे। एलिसा पेरी को अमीला कैर यहाँ पे दो बार आउट कर चुकी है। गार्डनर को लिया तुनहू, वरहम को तुनहू, मैडी ग्रीन को मेगान स्कट तीन बार कर चुकी है, गार्डनर दो बार कर चुकी है। तो मैडी ग्रीन का विकेट आपको जल्दी जाता हुआ दिख सकता है क्योंकि सामने स्कट होगी स्टार्टिंग ओवर्स में। सूजी बैट्स को एलिसा पेरी पांच बार, स्कट तीन बार और वरहम दो बार आउट कर चुकी है। ऑस्ट्रेलिया वुमेन क्या कोई चेंज करेगा इस वाले मैच में? मुझे लगता नहीं है कोई नीड पड़ेगी इसको, क्योंकि ग्रेस हैरिस को मुझे नहीं लगता आएगी। एलेना किंग के chance है नहीं खेलने के अभी इस वाले मैच में, किम गार्थ के chance है नहीं और टायला वायना में क्या। न्यूजीलैंड वुमेन की तरफ से एल कासपाक को ये लेके आ सकते हैं क्योंकि इस पिच पे स्पिनर्स को एक्स्ट्रा हेल्प है, इसलिए एक एक्स्ट्रा स्पिनर के साथ जा सकते हैं। सात मैचों में दस विकेट का इसको रिकॉर्ड भी है, ऑस्ट्रेलिया वुमेन के अगेंस्ट अच्छा करती है तो इसको डेफिनेटली रख सकते हैं। फ्रान जॉन्स है और एच रो है। Vision11 ऐप पे गाइज मेरा फुल इन्वेस्टमेंट रहेगा क्योंकि काफ़ी अच्छी एप्लीकेशन है और काफ़ी अच्छी विनिंग यहाँ पे भी हो रही है और फ्री एंट्री कॉन्टेस्ट चल रहा है, उसको पक्का ज्वाइन कर लेना। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कमेंट पे मैंने लिंक दिया हुआ है भाई, बस क्लिक करके आपको डाउनलोड करना है और पक्का से आप ज्वाइन कर लेना फ्री कॉन्टेस्ट को सभी भाई। और यहाँ पे खेलने पर आपको बहुत बेनिफिट होने वाला है। क्या team बनाई है? विकेट कीपर में बैथ मुनी, एलिसा हेली दोनों को रखा है, बट आपको बताऊँ बैथ मुनी की जगह कोई और ले सकते हो। बैटिंग सेक्शन में एलिसा पेरी और सूजी बैट्स, बॉल ऑलराउंडर में एमिला कैर, गार्डनर, जॉर्जिया वरहम और सोफी डिवाइन, ये चारों को पक्का रख लेना, कोई भाई ड्रॉप मत करना। और इसके अलावा बॉलिंग सेक्शन में मेगान स्कट, सोफी मोनिलेक्स और लिया तुनहू। बट आपको बता दूं ये मेरी फाइनल team नहीं है, फाइनल team आपको मिलेगी टॉस के बाद मेरे Telegram channel sure expert support पे, और उसको ज्वाइन करने का तरीका भाई एक ही है, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कमेंट पे लिंक है, बस उस पर क्लिक करिए, वहां से ज्वाइन हो जाएगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी। कप्तान वाइस कप्तान के लिए इस वाले मैच में सबसे अच्छी चॉइस है गार्डनर, कप्तान के लिए बहुत अच्छी चॉइस है, और वाइस कप्तान के लिए सबसे अच्छी चॉइस है एमिला कैर, ये दोनों सबसे ज़्यादा परफेक्ट चॉइस। तो E and NZW versus AU-W full match detail preview guys यहीं खत्म होता है। और आज के मैच का फ्री गिव अवे का प्रश्न है, कौन सा बैट्समैन इस वाले मैच में सबसे ज़्यादा रन बना सकता है? आंसर आप कमेंट सेक्शन में जाके दे सकते हैं। तो गाइज मेरा वीडियो फुल इन्फॉर्मेटिव था, एजुकेशन पर्पज से था। जाते जाते वीडियो लाइक कर देना, चैनल सब्सक्राइब कर देना और ऐसे ही प्यार देते रहना। ठीक है भाइयों, आदाब, सत श्री अकाल, नमस्कार।